दवाइयों की जानकारी प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जैन एजुकेशन चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए दवाइयों की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं प्रजापति vikas बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जेनी एजुकेशन पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं anti haemorrhoidal cream Anovate cream के बारे में हम बात करने वाले हैं। इस anovate cream के क्या उपयोग हैं, क्या क्या साइड इफ़ेक्ट है, कौन कौन से लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं, पूरी डिटेल से हम बात करने वाले हैं। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आज को नई दवाइयों के बारे में सीखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस anovate cream के क्या उपयोग हैं, कौन सी बीमारी को ये ठीक करती हैं। तो इसका उपयोग दोस्तों बवासीर की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए किया जाता है। पाइल्स की प्रॉब्लम के उपचार में इसका उपयोग किया जाता है। पाइल्स की प्रॉब्लम दोस्तों दर्दनाक होने के साथ साथ शर्मनाक भी होती है। लोग आमतौर पर पाइल्स होने के बाद भी दूसरों को बताने में शर्म महसूस करते हैं, लेकिन बवासीर उन बीमारियों में से नहीं है जो अपने आप ठीक हो जाए, बल्कि इसके विपरीत ये और भी बढ़ती जाती है, बदतर हो जाती है। तो जितनी जल्दी हो सके इसका इलाज करना बहुत ज़रूरी होता है। बवासीर से पीड़ित रोगियों को बेहतर और प्रभावी परिणामों के लिए घरेलू उपचार को भी अपनाना चाहिए। अब बवासीर में होता क्या है दोस्तों, जलन होती है, सूजन होती है, ईचिंग होती है और डिस्कम्फर्ट फील होता है। तो इसको दूर करने के लिए ये जो anovate cream है इसका उपयोग किया जाता है। इसके अंदर दोस्तों beclomethasone होता है, लिडोकेन होता है और फिनाइलेफ्रिन होता है। beclomethasone दोस्तों एक कॉर्टिकोस्टेरॉइड है, कॉर्टिकोस्टेरॉइड की कैटेगरी के अंदर आता है। ये हमारे शरीर में क्या करता है, जो नेचुरल सब्सटेंस होते हैं, प्राकृतिक पदार्थ होते हैं, उनके सिक्रेशन को रोकता है, जिससे दर्द और सूजन कम हो जाती है। इसके अलावा इसके अंदर लिडोकेन जो है वो क्या करता है, जो नर्वस सिस्टम होता है उनके सिग्नल्स को ये ब्लॉक करता है और वहाँ पर जिस पार्ट पर हम इसको अप्लाई करते हैं उसको ये सुन कर देता है। तो ये एक तरह से लोकल एनास्थेटिक ड्रग है, लिडोकेन लोकल एनास्थेटिक ड्रग है। ये दर्द को कम करता है और दर्द के आभास को भी कम करता है। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर फिनाइलेफ्रिन होता है। फिनाइलेफ्रिन रक्त वाहिकाओं को सिकोड़ता है, ब्लड वेसल्स को डायलेट होने से रोकता है, जिससे सूजन होना, रेडनेस होना, इनको ये रोकता है। अब दोस्तों बात करते हैं इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसकी वजह से जलन हो सकती है और त्वचा पर रेडनेस हो सकती है, त्वचा का लाल होना, खुजली होना। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट है इसके। जिस पार्ट पर हम इसको अप्लाई करते हैं वहाँ पर खुजली, जलन, त्वचा का लाल होना, ये कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में, क्या-क्या कॉन्ट्राइंडिकेशन हो सकते हैं इसके, किन-किन लोगों को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए। तो इसका उपयोग उन लोगों को नहीं करना चाहिए जिनको इस क्रीम से एलर्जी हो, या फिर कोई स्पेसिफिक स्किन एलर्जी हो तो उन लोगों को इसका उपयोग करने से बचना चाहिए। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी मेडिसिन यूज़ नहीं करनी चाहिए। एक Pharmacist होने के नाते दोस्तों मेरा फ़र्ज बनता है कि मैं आपको सही सही जानकारी दूँ। बिना डॉक्टर की सलाह के आप कोई भी मेडिसिन यूज़ ना करें। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.